तो हमारा आज का पहला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 101। क्वेश्चन नंबर 101, इससे पहले हमने 100 क्वेश्चन एमसीक्यू का जो क्वेश्चन बैंक के द्वारा डिजिट के द्वारा दिया गया है वो हमने ऑलरेडी कर रखा है, तो उसका प्लेलिस्ट आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, बाद में उसे आप देख सकते हैं। ठीक है, तो पहला क्वेश्चन है आज का हमारा question number 101, what is lead, what is lead of multi start thread. Multi start thread में लीड क्या होता है? ठीक है, लीड यानी कि आपका थ्रेड में जब हम बोल्ट घुमाते हैं तो लीड को सिंपल भाषा में समझ सकते हैं कि लीड क्या होता है कि जब हम बोल्ट को, सॉरी नट को घुमाते हैं तो वो एक राउंड में कितना थ्रेड आगे जाता है। ठीक है, कितना थ्रेड आगे हमारा बोल्ट पे आगे चढ़ता है, चढ़ता है या कितना खिसकता है कह सकते हैं, उसे हम लोग कहते हैं लीड। ठीक है, तो वो डिपेंडेंट होता है कि आपका थ्रेड का क्या पिच है, ठीक है, और आपका कितने स्टार्ट से वो आपका थ्रेड स्टार्ट है, यानी कि सिंगल स्टार्ट है, डबल स्टार्ट है या मल्टी स्टार्ट है। तो यहाँ पे ऑप्शन है pitch into number of threads, lead into number of starts, pitch into major diameter, pitch into minor diameter. तो हमारा lead is equal to screw का लीड is equal to होता है हमारा pitch into number of starts. ठीक है, तो लीड निकालने का ये फॉर्मूला है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि pitch into number of starts. चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर 2, इस स्क्रू का प्रकार क्या है? फिगर में जो आपको स्क्रू दिखाया गया है ये कौन सा स्क्रू है आपको बताना है। तो सबसे पहले आप स्क्रू को पहचानें। यहाँ पे आपको थ्रेड कटा हुआ है, इसका शेप इस तरह से हल्के में कोनिकल है और इस पे आपका किसी तरह का हेड बना हुआ नहीं है। ठीक है, आप जो भी स्क्रूज देखते हैं उस पे आपका हेड बना होता है, इस तरह से आपका स्लॉट कटा हुआ होगा और यहाँ पे आपका थ्रेड होगा, इसको कहते हैं हेड। ठीक है, तो यहाँ पे आपका किसी तरह का हेड नहीं है, बल्कि यहाँ पे आपका हेक्सागोनल शेप में आपका स्लॉट यानी कि ग्रूव कटा हुआ है। तो इस नट को, सॉरी इस स्क्रू को कहते हैं ग्रब स्क्रू। ठीक है, इसे कहते हैं ग्रब स्क्रू। इसका यूज़ कहाँ पे किया जाता है? जहाँ पे एक्सटर्नल थोड़ी सरफेस में जगह नहीं होती है, हमें सरफेस को आ, उसी लेवल में रखनी होती है, इसलिए इस तरह के स्क्रू का यूज़ किया जाता है। इसको ऑपरेट करने के लिए यानी कि टाइट और लूज करने के लिए किसका आ, किस रेंज का प्रयोग किया जाता है, तो वो किया जाता है एल एन की का, ठीक है। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है question number three, what is the name of the nut. इस नट का नाम क्या है? What is the name of the nut, इस नट का नाम क्या है जो कि आपको फिगर में दिखाया जा रहा है। तो यहाँ पे आपका ये हेक्सागोनल शेप में ये बना हुआ है, ठीक है। उसके कुछ फेस इस तरह से है। ये अगर ये ऊपर वाला पोर्शन अगर नहीं होता तो ये हेक्सागोनल नट ही होता, लेकिन ऊपर में ये पोर्शन इस पे एक्स्ट्रा बना हुआ है जिस पे स्लोट कटा हुआ है इस तरह से कुछ, ठीक है। तो ये एक तरह का हमारा लॉकिंग डिवाइस है। तो इसका नाम क्या है, तो इसके लिए आपका ऑप्शन है castle nut, slotted nut, T nut, cap nut. तो इसका सही आंसर जो होगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि कैस्टल नट। इसको हम लोग लॉक कैसे करते हैं, ये लॉकिंग डिवाइस कैसे है, इस स्लॉट में क्या करते हैं, जो हमारा बोल्ट होता है, सपोज करें एक हमारे हेक्सागोनल बोल्ट है, इस पे इस नट को हमने दूसरे एंड पे फिक्स कर दिया, ठीक है। उसके बाद इस यहाँ पे ये जो स्लॉट है, इस बोल्ट में भी एक पिन होगा, एक होल होगा। अब उस होल से होते हुए एक पिन हम लोग क्या करते हैं, आर पार कर देते हैं। कुछ इस तरह से पिन होगा जिसको पार करने के बाद उसके एंड को हम लोग क्या करते हैं, मोड़ देते हैं, ठीक है। जिससे कि जो जब किसी कभी आपका ऑटोमोबाइल कार है, बस है, मोटरसाइकिल है, या आपका जो मशीन है वो चल रहा है, उस समय वाइब्रेशन का होता है, और वाइब्रेशन के दौरान, ठीक है, आपका जो नट है ऑटोमेटिक खुल ना जाए, ठीक है, इसलिए इस तरह से इसको लॉक कर दिया जाता है। तो ये जो है हमारा लॉकिंग नट है जो कि एक कैस्टल नट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 104, what is the name of nut. इस नट का नाम बताना है। तो ये भी हमारा हेक्सागोनल शेप में ही है, लेकिन ये हेक्सागोनल नट से थोड़ा सा डिफरेंट ये है कि इसके तीन कॉर्नर पे इस तरह से एक्स्ट्रा मटेरियल निकला हुआ है, ठीक है, उठा हुआ है। तो इसका नाम क्या है, ऑप्शन है castle nut, hexagon weld nut, hexagon nut with collar या सेल्फ लॉकिंग नट, ठीक है। तो कैस्टल नट ऑप्शन नंबर ये होगा नहीं क्योंकि ऑलरेडी हमने ये देख चुका है। हेक्सागोन नट विथ कॉलर, ठीक है, कॉलर तो है नहीं इसमें, कॉलर इस तरह से यहाँ पे प्लेट इस तरह से निकला होता है, उसको कहते हैं कॉलर। यहाँ पे आपका हेक्सागोन बना होता इस तरह का, ठीक है। तो कॉलर यहाँ पे है नहीं और सेल्फ लॉकिंग नट भी ये नहीं है। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि हेक्सागोन वेल्ड नट। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये समझ में आ रही है, ठीक है। स्टूडेंट्स बहुत कम है तो आप इसे शेयर कर दें, क्योंकि आपका जो एग्ज़ाम होने वाला है Online Exam होने वाला है और Online Exam के लिए आपको बिना तैयारी का मुश्किल है, क्योंकि अभी तक डीजीटी के द्वारा जो नोटिस दिया गया है उसमें बताया गया कि आपका जो एग्ज़ाम होगा ऑनलाइन होगा, आप Online Exam ही समझ के चलें। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, what is the name of the tool. Figure में दिखाए गए टूल का आपको नाम बताना है। तो यहाँ पे आपका टूल जो है उसके यहाँ पे एप्लीकेशन भी दिखाया गया कि इस तरह के नट को खोलने के लिए इस तरह के टूल का, इस तरह के रेंच का उपयोग किया जाता है। तो इसका नाम बताना है। ऑप्शन है face wrench, hook wrench, hook spanner, face pin wrench या पिन रेंच। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि हुक स्पैनर। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 106। फिगर में दिखाए गए स्क्रू का नाम बताना है। ये है आपका वो स्क्रू, इसका नाम आपको बताना है। तो ध्यान से देख लें ये किस प्रकार का स्क्रू है, ठीक है। स्क्रू से रिलेटेड हमने ऑलरेडी क्लास ले रखा है, आ, आ, जो कि आपको fitter second year जो प्ले लिस्ट में है वहाँ से आप इसे देख सकते हैं। तो इस स्क्रू का नाम क्या है, इसके लिए ऑप्शन है आपका ये क्या हेक्सागोनल सॉकेट कैप स्क्रू है, हेक्सागोन हेड स्क्रू है, या काउंटर सिंक हेड स्क्रू है, या आपका रेस चीज हैंड स्क्रू है। तो कमेंट में आप बता सकते हैं। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, hexagon socket head cap screw. इस तरह के स्क्रू जो होते हैं आपको अक्सर बाइक्स में, जनरली आज के मॉडर्न जो बाइक्स होते हैं रेसिंग बाइक, उसमें जनरली आपको ये देखने को मिल जाएगा, ठीक है। इसे भी ऑपरेट करने के लिए आपको एलन की की ज़रूरत होगी। एलन की की ज़रूरत क्यों होगी? क्योंकि इसमें भी आपका किसी हेड तो है लेकिन इस पर आपका हेक्सागोनल स्लॉट है, ठीक है। इस पर आपको एलन की के द्वारा ऑपरेट इसको लूज या टाइट करना होगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 107। What is the file that is rectangular in section and parallel in width with one safe edge? वह फाइल कौन सा है जिसका एक जो शेप होता है चौड़ाई में आयताकार और चौड़ाई में समांतर होता है, ठीक है। तो आपको इसका ऑप्शन आप बताइए, आंसर बताइए क्या हो सकता है। ड्रेडनॉट फाइल हो सकता है, पिलर फाइल हो सकता है, वार्डिंग फाइल हो सकता है, स्विस पैटर्न फाइल हो सकता है। तो इसका जो सही आंसर है option number B, pillar file. Pillar file जो होता है वो एक तरह का स्पेशल फाइल ही है, ठीक है, जिसका जो बॉडी होता है वो आगे से पीछे तक आयताकार क्रॉस सेक्शन में आपका क्या होता है, समांतर होता है, ठीक है। यानी कि ये चौड़ाई में पूरा क्या होगा, समांतर होगा। और इसका जो एक एज होता है वो क्या होता है, शेप होता है। कहने के मतलब इधर आपका टीथ कटा हुआ नहीं होता इस एज में, बाकी इस पे तो टीथ आपका कटा होता है, दांत कटा होता है रेती का। तो ये हमारा पिलर फाइल होता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 108, which file has double cut on face and single cut at edge. कौन सा फाइल है जो आपका फेस में तो डबल कट होता है लेकिन आपका किनारे में सिंगल कट होता है। तो इसके लिए आपका ऑप्शन है pillar file, Swiss single cutting file, rasp file या वार्डिंग फाइल। क्वेश्चन नंबर 108, तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि वार्डिंग फाइल। वार्डिंग फाइल का जो टीथ होता है, जो आपका बॉडी होता है ऊपर में फेस में आपका डबल कट होता है और साइड में सिंगल कट होता है, ठीक है। ये सारे आपका स्पेशल फाइल के अंतर्गत आती है। What is the name of the file, इस फाइल का नाम बताना है। Pillar file, warding file, Swiss pattern file या डेड नट फाइल। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि स्विस पैटर्न फाइल। इन सभी को आप फिगर के द्वारा ही याद कर सकते हैं। अभी चूंकि समय कम है तो आपको चीज़ों को याद करना पड़ेगा, चीज़ों को रटना पड़ेगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 110 जो कि हमारा आज का लास्ट क्वेश्चन है, इस गेज का नाम क्या है? तो इसे पहचानेंगे तो ये एक प्रकार का गेज क्या है, तो सबसे पहले समझिए कि गेज क्या होता है। गेज जो है आपका एक मेजरिंग टूल ही है। जैसे आपका एक स्टील रूल है, वो भी आपका एक तरह का मेजरिंग टूल ही है। Jenny caliper, sorry vernier caliper, micrometer, ये सारे आपके मेजरिंग टूल है। लेकिन आपका जो गेज होता है ये थोड़े से डिफरेंट होते हैं, क्योंकि गेज जो होता है आपका एक स्पेशल डायमेंशन के लिए ही बनाया जाता है, एक स्पेशल साइज को मेज़र करने के लिए ही गेज बनाया जाता है, ठीक है। जैसे जहाँ पर मास प्रोडक्शन होता है, जैसे कि आपका ये जो मार्कर है आपका एक फैक्ट्री में एक दिन में हज़ारों लाखों पीस बनती है, ठीक है, तो वहाँ पे इसको मेज़रमेंट करने की भी ज़रूरत है कि इसका डायमीटर आपका वेरी तो नहीं कर रहा है, डायमीटर जितना रिक्वायरमेंट है उतना ही तो है, ठीक है। जैसे कि अगर ये मशीन किसी मशीन पार्ट में लगता है तो ज़रूरत है उसके लिए इतना होल बना होगा, अब उस होल से ये बड़ा आए या छोटा आए तो मेरा असेंबल ठीक से नहीं हो पाएगा, फिट नहीं हो पाएगा, ठीक है। इसीलिए इसे सही साइज में बनाना ज़रूरी है, तो इसको मेज़र करना पड़ेगा। अब हज़ारों पीस बनता है तो हम वहाँ पे वर्नियर कैलिपर से मेज़र नहीं कर सकते, माइक्रोमीटर से चेक नहीं कर सकते हैं, क्योंकि उसमें मेज़र करने में बहुत समय लगता है। तो हमने क्या किया, इसको मेज़र करने के लिए एक स्पेशल गेज बना दिया जो हमारा मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट ही है, ठीक है, जो कि स्पेशल इसके साइज को, जितना इसका साइज है इसे चेक करेगा। हम लोग क्या करेंगे, इतना इसे लेके आएंगे, अगर इस पे आ गया परफेक्टली यानी कि ये सही है, अगर थोड़ा सा लूज होता है या बड़ा होता है तो ये हमारा रिजेक्ट हो जाएगा, डिफेक्ट पीस हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से हम बस इस तरह से मेज़र कर सकते हैं। तो सेम ये जो है हमारा एक तरह का गेज है जो कि काम करता है। इस पे देखेंगे आप अंदर में थ्रेड कटा हुआ, एक तरह का ये रिंग गेज है। रिंग गेज का काम क्या होता है, जो शाफ्ट है इसी तरह का शाफ्ट है, इसके एक्सटर्नल डायमीटर को, बाहरी व्यास को चेक करने के लिए यूज किया जाता है रिंग गेज और स्नैप गेज दोनों का, ठीक है। बाहरी डायमेंशन को चेक करने के लिए रिंग रिंग गेज और स्नैप गेज का उपयोग किया जाता है। तो ये हमारा एक तरह का रिंग गेज ही है, लेकिन इस पे आपका थ्रेड कटा हुआ है, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन है थ्रेड प्लग गेज, बिल्कुल नहीं, thread ring gauge, caliper gauge या रिंग गेज। तो इसका सही आंसर क्या होगा, option number B, thread ring gauge. तो आई होप आपको ये क्लास अच्छा लगा है, अच्छा लगा तो लाइक कर दें, शेयर कर दें, और आपको इसी तरह से रोज़ाना मॉर्निंग में सात बजे Daily Fitter MCQ मिलेगी। ये जो क्लास है हम लोग कोशिश करते हैं कि रोज़ाना आपको जब तक मतलब ये रोज़ाना चले, क्योंकि हम लोग को कोशिश ये है कि आपका जो आने वाले एग्ज़ाम्स होते हैं रोज़ थोड़े थोड़े जो क्वेश्चन करेंगे उससे हम लोग का बहुत सारे क्वेश्चन हम लोग प्रैक्टिस कर सकते हैं धीरे धीरे, ठीक है। तो चाहे आप आईटीआई पास हो, चाहे आप fitter second year के हो, अभी सेकेंड स्पेशली सेकेंड ईयर फिटर के लिए ये चल रहा है, लेकिन आप आईटीआई फिटर टर्नर या मशीनिस्ट से भी हो तो ये आप क्लास रोज़ाना सुबह आठ सात बजे ये ज्वाइन कर सकते हैं, सिर्फ हमारे official YouTube channel tech vision पे। तो दोस्तों हमारे साथ बने रहने के लिए धन्यवाद। तो मिलते हैं नए क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद।